हेलो एवरीवन, आज हम B.A.part थर्ड ईयर के द्वितीय प्रश्न पत्र के चतुर्थ इकाई के अंतर्गत भूधातु विधिलिंग लकार का अध्ययन करेंगे। भूधातु विधिलिंग लकार में इस प्रकार रूप चलते हैं। प्रथम पुरुष एक वचन भवेत, द्विवचन भवेताम, बहुवचन भवेयुः। मध्यम पुरुष एक वचन भवे, द्विवचन भवेतम और बहुवचन भवेत। उत्तम पुरुष एक वचन भवेयम, द्विवचन भवेव और बहुवचन भवेमः। इस लकार में आने वाले प्रमुख सूत्र इस प्रकार है। सबसे प्रथम सूत्र विधि, निमंत्रण, आमंत्रण, अधिष्ठ, संप्रश्न, प्रार्थनेषु लिंग, अर्थात विधि, निमंत्रण, आमंत्रण, अधिष्ठ, संप्रश्न और प्रार्थना, इन छह अर्थों में धातु से लिंग लकार का प्रयोग किया जाता है। विधि का मतलब आदेश, ठीक है, तो इन छह अर्थों में धातु से लिंग लकार का प्रयोग किया जाता है। द्वितीय सूत्र है याशुट परस्मै पदेषु उदातो गिच्च। याशुट परस्मै पदेषु उदातो गिच्च, अर्थात लिंग लकार के परस्मैपदी प्रत्ययों का, लिंग लकार के परस्मैपदी प्रत्ययों का को यासुट का आगम होता है। यासुट में से ट और उ की इत संज्ञा व लोप हो जाती है तो यास शेष बचता है। तो लिंग लकार में परस्मैपदी प्रत्ययों से यासुट का आगम होता है और यासुट का यास शेष रहता है। तीसरा सूत्र है अतो यय, अर्थात अतो से मतलब अकारांत, अकारांत अंग से परे सार्वधातुक के अवयव यास को ए आदेश हो जाता है। अतो यही सूत्र से यास को भी ए आदेश हो जाता है। लोपोर वयोर वली, लोपो वयोर वली, अर्थात वल प्रत्याहार, वल प्रत्याहार में व र ल वर्णों तथा वर्णों का प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम एवं श श श ह ये वर्ण आते हैं। तो वल प्रत्याहार परे रहते व एवं य का लोप हो जाता है। वल प्रत्याहार परे रहते व एवं य का लोप हो जाता है। अग्रिम सूत्र है झेर जुसह, लिंग लकार के झी प्रत्यय के जुस का आगम हो जाता है। झी प्रत्यय के स्थान पर जुस हो जाता है। तो यह पांच सूत्र इस लकार में प्रमुखतः नए हैं जो काम आएंगे। बाकी सूत्र विगत लकारों में हमने पढ़ लिए हैं। तो सबसे पहले भवेत भूधातु, विधिलिंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन। यहाँ सबसे पहले भुवादयो धातु से धातु संज्ञा भू की विधि निमंत्रण आमंत्रण इस सूत्र से विधिलिंग लकार में लिंग प्रत्यय, तदंतर तिप तफजी से प्रथम पुरुष एक वचन में लिंग के स्थान पे तिप प्रत्यय, प की हलंत्यम से इत संज्ञा व लोप शेष रहा भूधन ती। अब इतश्च इस सूत्र से ती की ई का लोप हुआ, तब स्थिति बनी भूधन त त हलंत। फिर तिंगशित सार्वधातुकम सूत्र से तिप प्रत्यय को सार्वधातुक संज्ञा हुई, कर्तरी शब्द से धातु और प्रत्यय के बीच में शब का आगम हुआ, शब में से श व प की इत संज्ञा व लोप हुई, स्थिति बनी भूधन अधन त। तब सार्वधातु कार धातु कयो से भू को उ आदेश तथा एचो आय वाय सूत्र से ओ को भी अवादेश, तब स्थिति बनी भव धन अधन त। तदंतर वर्णों को मिलाने पर बनेगा भवत। ऐसी स्थिति में यासुट परस्मै पदेशु दातो गिच्च इस सूत्र से यासुट का आगम हुआ, तब उठ भाग का लोप हुआ, शेष बचा भवधन यास धन त। तदंतर अतो यह इस सूत्र से यास के स्थान पर भी ए आदेश हो जाएगा और आद गुण से दोनों को गुण एकादेश करने पर भवे धन यह धन त यह स्थिति बनेगी। तदंतर लोपोर वैवली सूत्र से यह का भी लोप हुआ, तब स्थिति बनी भवेत। इस प्रकार प्रथम पुरुष एक वचन में रूप बनेगा भवेत। द्विवचन में रूप बनता है भवेताम। यहाँ भी सर्वप्रथम भुवादयो से धातु संज्ञा, विधि निमंत्रण से बुधन लिंग लकार, तिप्तफ जी से प्रथम पुरुष द्विवचन में तस प्रत्यय, तदंतर भूधन तस यह स्थिति बनी। तिंगशित फार्धातुकम से फार्धातुक संज्ञा, कर्तरी शब्द से शब का आगम, श व प की संज्ञा व लोप, अशेष फार्धातु कार धातु को धातु को गुण, एच ओ आई वाई से अवादेश, तब स्थिति बनी भव धन अधन तस। तथा वर्णों को आपस में मिलाएँगे तो बनेगा भव धन तस। तब तस थस तम निप इस सूत्र से तस के स्थान पर ताम आदेश, स्थिति बनी भवधन ताम। तब यासुट परस्मै पदेशु उदात गिंचे सूत्र से यासुट का आगम, उठ का लोप, यास शेष। तदंतर अतो यही से यास के स्थान पर भी ए आदेश, आद गुण से एक आदेश करने पर भवे धन य धन ताम यह बना, फिर वही लोपोर वयोवली से य का लोप करने पर बनेगा भवेताम। यह मध्यम पुरुष प्रथम पुरुष द्विवचन में बना। अब प्रथम पुरुष बहुवचन में वही प्रक्रिया चलेगी, स्थिति बनेगी भूधन झी। तदंतर भूधन झी बनने के बाद में तिंगशित फारधातुकम से झी प्रत्यय को फारधातुक संज्ञा हुई, कर्तरी शब्द से शब्द का आगम, अशेष फारधातु कार धातु का धातु को गुण एच वाई आई वाई से अवादेश, स्थिति बनेगी भवधन अधन झी। झेर जुस से झी के स्थान पे जुस का आगम, चूटू सूत्र से जय की जुस के जय की इत संज्ञा व लोप शेष रहा उस, तो स्थिति बनी भवधन उस। तब यासुट परस्मै पदेशु नित्य से यासुट का आगम, यास शेष अतो यय से ए आदेश, आद गुण से गुण करने पर स्थिति बनेगी भवे धन यह धन उस। अब आगे यहाँ उसमें स्वर है तो लोपोर वे वाले सूत्र नहीं लगेगा, आपस में मिलाएंगे सब वर्णों को तो बनेगा भवेयु। अंत में स को ऋत्व विसर्ग करने पर स्थिति बनेगी भवेयुः। इसी प्रकार मध्यम पुरुष एक वचन में रूप बनता है भवे, तो यहाँ पर भी सबसे पहले धातु संज्ञा विधि निमंत्रण सूत्र से लिंग प्रत्यय, मध्यम पुरुष एक वचन में तिप तफजी सूत्र से शिप का आगम, स्थिति बनी भूधन शिप। अब सी के इतफ्च सूत्र से सी के ई का लोप हुआ, तब स्थिति बनी भूधन स, प की हलंत्यम से संज्ञा हो जाएगी, स्थिति बनेगी भूधन स। तिंग शित फातधातु कम से सी प्रत्यय को फाधातु संज्ञा हुई, कर्तरी शब्द से शब्द का आगम अशेष, स्थिति बनी भूधन अधन स। तब सार्वधातु कार धातु का सूत्र से उ आदेश, एच ओ ए वाई सूत्र से अवादेश, स्थिति बनी भवधन स। तब वर्णों को मिलाएंगे तो बनेगा भवधन स। यासुट परस्मै पदेशु उदातु सूत्र से यासुट का आगम, यास शेष अतो यय से ए आदेश, आद गुण करने पर बनेगा भवेधन यह धन स। ऐसी स्थिति में लोपर वैवल्य सूत्र से य का लोप हुआ, तब बना भवेधन स, और अंत में स को भी ऋतु विसर्ग करने पर मध्यम पुरुष एक वचन में रूप बनेगा भवे।
अग्रिम है मध्यम पुरुष द्विवचन में भवेतम। यहाँ पर भी जैसा रूप भवेताम का बनता है प्रथम पुरुष द्विवचन का, उसी प्रकार का रूप यहाँ पर भवेतम बनेगा। बस एक सूत्र है जिससे मध्यम पुरुष द्विवचन में थस को तम आदेश हो जाता है, वह सूत्र इस प्रकार है। तस थस वो वाला सूत्र, उससे तस थस थ मिपाम ताम तम ताम से मध्यम पुरुष को थस को तस आदेश हो जाता है और पूरी प्रक्रिया प्रथम पुरुष द्विवचन की इसमें लग जाती है। रूप बनता है भवेतम। मध्यम पुरुष बहुवचन में रूप बनता है भवेतः। यहाँ पर भी जैसे रूप मध्यम पुरुष द्विवचन का चलता है, उसी प्रकार का रूप यहाँ पर मध्यम पुरुष बहुवचन में चलेंगे। वही सूत्र यहाँ पर लागू होगा जिससे त को थ को त हो जाता है और रूप बनता है भवेत। सेम वैसा का वैसा ही रूप चलेगा जो रूप भवेताम में बनता है, भवेतम में बनता है, उसी प्रकार का रूप भवेत में बनेगा। बस एक सूत्र है वही जो इसमें लगेगा ताम तम वाला, उससे थ को त आदेश हो जाता है और रूप बनता है भवे त। उत्तम पुरुष एक वचन में रूप बनता है भवेयम, जो इस प्रकार है। सबसे पहले वही भू आदेश धातु संज्ञा, विधि निमंत्रण आमंत्रण संप्रश्न प्रार्थना लिंग से लिंग प्रत्यय तिप्तफजी से उत्तम पुरुष एक वचन में मिप प्रत्यय, तब स्थिति बनी भूधन मिप। मिप की फारधातुक संज्ञा कर्तृशप से शप का आगम, शप का अशेष, फार धातु का धातु को ऐसे धातु को गुण एच ओ आई वायाव से अवादेश स्थिति बनेगी भवधन मिप। तब तस थस थ मिपाम तम ताम इस सूत्र से मिप को अम आदेश भवधन अम बनेगा। याफुट परस्मैपदी से गिच्च सूत्र से यासुट का आगम, यास शेष अतो यही से यास को भी यही आदेश, ए आदेश आद गुण से गुण संधि करने पर मिलेगा भवेधन यधम अम। अब वर्णों को आपस में मिलाएँगे तो बनेगा भवे यम। यहाँ पर लोपर वही वाले नहीं लगेगा क्योंकि यहाँ पर अम में अस्वर है। अग्रिम है उत्तम पुरुष द्विवचन में भवे वह। यहाँ पर भी सर्वप्रथम भुवादयो धातु से भू की धातु संज्ञा, विधि निमंत्रण आमंत्रण अधिष्ट संप्रश्न प्रार्थने लिंग, इस सूत्र से लिंग लकार का आगम, तब स्थिति बनी भूधन लिंग। तब तिप तफजी इड वही मयिंग, इस सूत्र से उत्तम पुरुष द्विवचन में वश प्रत्यय का आगम, स्थिति बनी भूधन वश। तिंग शीत फलधातु कम से वश प्रत्यय की फलधातुक संज्ञा, कर्तरी शब्द से शब्द का आगम, अशेष, स्थिति बनी भूधन अधन वश। फारुधातु कार धातु को से भू को उ को गुण ओ एच ओ ए वाई से अवादेश, स्थिति बनी भव धन वश। तब वही यासुट परस्मै पदेशु उदात्त गीच इस सूत्र से यासुट प्रत्यय, यासुट का यास शेष, अतो यही से ये आदेश आद गुण करने पर बनेगा भवे धन य धन वश। तब लोपोर वयवली इस सूत्र से य का लोप हुआ, बना भवे धन वश। अब नित्यम गीतः इस सूत्र से वश के म का लोप हुआ, तब रूप बना भवे वह। तो उत्तम पुरुष द्विवचन में रूप बनता है भवे वह। अंतिम रूप है भवेम उत्तम पुरुष बहुवचन में। यहाँ पर भी सबसे पहले भुवादयो धातु से धातु संज्ञा, विधि निमंत्रण इस सूत्र से लिंग लकार का आगम, तिप्तफजी इडवही से इस सूत्र से उत्तम पुरुष बहुवचन की विवक्षा में मस प्रत्यय का आगम, स्थिति बनी भूधन मस। तब सार्वधातु कार धातु गए से मस की सार्वधातुक संज्ञा, कर्तरी शब्द से शब्द का आगम, शब्द में श व प की इत संज्ञा व लोप अशेष, स्थिति बनी भूधन अधन मस। तब सार्वधातुक कार धातु कयो इस सूत्र से भू के उ को ओ आदेश, एच ओ आई वाई इस सूत्र से ओ को भी अवादेश। तब स्थिति बनी भव धन अधन मस। तब वर्णों को मिलाएँगे तो भव धन मस। अब यासुट परस्मै पदेशु उदात्तों गिच्च इस सूत्र से यासुट प्रत्यय का आगम, यासुट में से उठ की इत संज्ञा व लोप, यास शेष, अतो ये से यास को ये आदेश, आद गुण से दोनों को एकादेश गुण एकादेश करने पर बनेगा भवे धन य धन मस। तब नित्यम गीत इस सूत्र से मस के स का लोप रूप बनेगा भवे यम। तब लोपर वली से य का लोप रूप बनेगा भवेम। इस प्रकार इन सूत्रों के माध्यम से विधि लिंग लकार में हम बना सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। सुभाषते पंथा न संतु। धन्यवाद।